रुकावर्ट से हो तंग प्रिये तो कर लो एप चेंज प्रिये देख बिना ब्रेक डाउंलोड तक आप वकीलों के वेलफेर के लिए चीफ मिनिस्टर्स एड़ोकेट्स वेलफेर स्कीम का एलान किया था जिसके तहट 50 करोड रुपए अलग से रखे गए थे वकील समाज के लिए बहुत इंपॉर्टन्ट सर्विस अदा करते हैं जिसको दिल्ली सरकार रेकगनाईज करती है और वकीलों की बहुत समय से ये मांग रही है कि उनके वेलफेर के लिए अलग से योजना बनाई जाए मुझे लगता है ये जो 50 करोड रुपए दिल्ली सरकार ने वकीलों के वेलफेर के लिए अलग से रखे हैं ये पूरे देश में आज दक इतने बड़ा एमाउंट वकीनों के वेलफेर के लिए किसी भी सरकार ने नहीं दिया पहली बार दिल्ली सरकार वकीनों के वेलफेर के लिए इतना बड़ा एमाउंट दे रही है ये पचास करोड रुपए किन किन चीजों पे उनके कौन कौन से वेलफेर के उपर खर्च किये जाने चाहिए समय समय पे अलग-अलग वकीलों की संस्थाओं ने अलग-अलग डेमांड्स रखी है उसको मदे नज़र रखते हुए हमने तै कि सरकार ये तै नहीं करेगी कि उनके किस वेलफेर के लिए कितना पैसा खर्च करें उसके लिए आज हमें एक और जारी किया है दिली सरकार ने जिसके तहट एक 13 वकीलों की कमिटी बनाए गई है और ये वकील जो है जो इनकी बॉडी है जितनी भी बॉडी है लगबग सभी बॉडी से एक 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 रेप्रेजनटेटिव हम लोगों ने लिया है तो इस body के convener होंगे श्री राकेश कुमार खन्ना जो senior advocate है और सुप्रिंग कोट बार association के प्रेजिडेंट है इसके इसमें दूसरे member होंगे श्री केसी मित्तल वो advocate है और chairman है बार council अफ डेली के श्री राहुल महरा वो standing council है दिल्ली सरकार के criminal side में दिल्ली high court में श्री रमेश सिंग वो standing council है civil side पे दिल्ली सरकार के दिल्ली high court में श्री मोहित माथुर वो president है दिल्ली high court bar association के श्री राजेश कौशिक वो vice president है द्वारका बार association के श्री आरके वाधवा वो प्रेजडेंट है न्यू डिली बार असोसेशन के पट्याला हाउस कोट्स श्री एंसी गुप्ता वो प्रेजडेंट है दिली बार असोसेशन के तीस हजारी कोट्स श्री हेमंत महला महता वो वाइस प्रेजडेंट है साकेत बार असोसेशन के श्री प्रमोद नागर वो प्रेजिडेंट हैं शादरा बार एसोसेशन कड़कर डूमा कोट्स श्री राकेश चहर वो उन्रेजी सेक्रेटरी हैं रोहिनी बार एसोसेशन के श्री कमल मحता वो एक एड़ोकेट है डिल्ली हाई कोट में और श्री अमिताब चतरवेदी एड़ोकेट डिल्ली हाई कोट यह 13 कमिटी है और 10 दिन में इन लोगों को को रिपोर्ट देनी हैं दस दिन के बाद जो रिपोर्ट आएगी इनकी सिफारिशों को दिल्ली सरकार फिर कंसिडर करेगी और उसके आधार के ओपर इनकी चीफ मिनिस्टर्स एड़ोकेट वेलफेर स्कीम लागू की जाएगी